Hello everyone, जैसा कि मैंने आप लोगों को पिछली वीडियो पर बताया था कि अगर आपके चैनल पर 100 सब्सक्राइबर्स हो जाते हैं, तो आप जो है अपने चैनल के लिए custom URL इनेबल कर सकते हो, मतलब कि बना सकते हो, custom URL का मतलब मैंने पिछली वीडियो पर बता दिया था, फिर भी म slash आपके चैनल का कुछ भी लिंक हो सकता है, UCB810945 क्या हो, उसका कोई गैरेंटी नहीं है, लेकिन दोस्तों आप मेरे चैनल को चाह करके देखो कि तो मैंने custom URL इनेबल करके रखा हुआ, तो मेरा custom URL है www.youtube.com slash manojde, only मेरे manojde लिखो के slash देकर कि तो मेरे चैनल ओपन हो जा जो कि थोड़ा देखने में professional लगता है और आप जो है किसी को share भी कर सकते हो, आसान तरीके से, copy नहीं करना पड़ेगा, सिर्फ आप type करके भी share कर दोगा जो काम हो जाएगा, तो आज की इस वीडियो पर मैं आप दोस्तों बता हूँगा, अगर आपका 100 subscribers हो गया है, तो इसको करने के लिए आपको अपने चैनल को फोलना होगा, Chrome के ब्राजर पे आपके फोन से, अगर आप फोन से करना चाहो तो, लेकिन दोस्तों मैं आप यहाँ पे Chrome ब्राजर से अपने laptop पे स्क्रीन पे जाकर मैं दिखा दूँगा, आपको कैसे करना है, आप अपने phone से भी क इस तरह से लोडिंग होगा, इस तरह से आपको पेज ओपन हो जाएगा, तो यहाँ से आपको क्या करना है, यहाँ पे जाना है Other Features, पर जाकर के दोस्तों आपको जाना है Status and Features, यहाँ पे आप जाओगे Status and Features पे तो आपका एक अलग डेव ओपन हो जाएगा, जिसमें कि आ सारा डेटेल यहाँ से सो हो जाएगा, तो यहाँ से आप देख सकते एक Option आपको मिल जाएगा Custom URL, तो Custom URL पे आपको जो है Eligible होंगे, अगर आपका 100 Subscribers होंगे तो ही, तो आपको यहाँ पे Enable का Option दिख जाएगा, तो आपको Enable के उपर प्रेस करना है, then Enable के उपर प्रेस कर चाहिए, उसके बाद आपका चैनल जो है 30 days कम से कम old होना चाहिए, then guys have an uploaded photo as a channel icon, icon में आपका logo लगा होना चाहिए, उसके बाद guys have uploaded channel 8, आपके channel पर 8 भी लगा होना चाहिए, जिसको banner करते हैं, जो कि मेरे channel पर एक video डाला हुआ है, banner कैसे बनाए, तो यह सारा चीज आपके channel पर already किया हुआ होना चाहिए, तो ही आप eligible हो आपके channel URL, custom URL eligibility, ठीक है, उसके बाद तो कैसे इसको करना है, तो guys मैं इसको बता देता हूँ, तो आपको simply से यहाँ देख सकते, आपको लिख रहा है, you are eligible for a custom URL, claim it here, तो आपको here को उपर प्रेस करना है, here को उपर प्रेस करना है आपको दो option automatic से दिख जाएगा, जो कि आपका channel का जो नाम होगा, वो आपने आप आजाएगा, राजू दे, तो अगर मैं इसको, अगर claim कर दूँगा, change URL कर दूँगा, तो मेरा बन जाएगा, youtube.com slash राजू दे, www.youtube.com slash राजू दे, यह मेरे भाई का channel है, तो इस तरह हो अगर मुझे मन करे, राजू दे, comedy लिखने का, तो मैं comedy लिख सकता हूँ, कुछ extra word add कर सकता हूँ, तो यह है इसका function, तो guys मुझे चलिए, इसको cancel करते हैं, और मुझे simply से, माल लेजे, मुझे channel का नाम ही चाहिए, तो राजू दे, यहां लिखिया हुआ है, उसके बाद अगरी पर किलिक करने कबाद आपको कर देना है change URL, बस आपका जो है हो जाएगा, simple सा तरीका, जादा कुछ करना ही नहीं है, तो यह था दोस्तो आज के इस वीडियो पर मैंने आप लोगो सारा कुछ बता दिया है, आपको कैसे आपने custom URL को enable करना है, तो friends यह था कुछ तरी यहीं वो ने मतरम